नमस्कार बच्चो मैं डॉक्टर अनीता सिंग चौधरी स्वागत करती हूँ आपका राजस्थान सरकार और वेदानता के CSR इनिशेटीव एक अक्षा में जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्यान और आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी फूट्प्रिंट्स विदाउट फीड का चैप्टर नमबर 6 जिसका नाम है दा मेकिंग ऑफ और साइंटिस्ट किस तरह से एक वेज्यानिक बनता है उसने किस तरह से ब्राइट नाम के व्यक्ति हैं जिनके हम पूरी कहानी पढ़ने वाले हैं वो एक वेज्यानिक बने चलिए स्टार्ट करते हैं एड़ एज अफ ट्वेंटी टू अ फॉर्मर स्काउट ऑफ द इयर एक्साइटेड दा साइन्टिफिक वर्ल वित अ न्यू थियरी ओन हाउ सेल वर्क्स तो यह जो एक कहानी है इसमें सबसे पहली ल और स्काउट का मतलब होता है बालचर स्काउट एन गाइड आप लोग के स्कूल में होता है उसी की बात कर रहे हैं उसको बोलते हैं बालचर हिंदी में तो एक छोटा सा एक नया नया जो स्काउट था स्काउट ऑफ द इयर उनको यह एक उपलबधी भी मिली थी कि उनको प theory on how sales work क्योंकि उन्होंने एक ऐसा सिध्धान्त का पता लगाया था कि किस तरह से theory का मतलब होता है सिध्धान्त how sales work कि कोशिकाएं कैसे काम करती हैं इस theory के उपर एक छोटा सा जो scientist है उसकी उम्र आप देखें बहुत छोटी से है बाइस साल की उम्र में ही उन्होंने ये पता लगा लिया था कि कोशिकाएं जो हैं वो कैसे काम करती हैं इसका जो सिध्धान्त है वो इन्होंने पता लगा लिया था Richard H. Ibright और इनका पूरा नाम है Richard H. Ibright जो पूरी स्टोरी अब हम इनके बारे में पढ़ने वाले हैं And his college roommate explained the theory in an article in the proceedings of the National Academy of Science National Academy of Science के अंदर इनका एक आर्टिकल छपा जिसके अंदर इनके साथ में इनके रूम्मेट हैं जिन्होंने और दोनोंने मिलके उसमें पूरा समझाया है Roommate explains the theory और उन दोनोंने मिलके क्या समझाई है एक सिधान्त को समझाया है उस आर्टिकल के माध्यम से Proceedings of the National Academy of Science और कहां पे छपा है इनका ये सिधान्त ये छपा है National Academy of Science के अंदर जिसके अंदर बहुत पहली बारी ऐसा हुआ कि कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनका कोई लेक छपा हो उनका कोई सिधान्त छपा हो तो ये बहुत बड़े ओनर की बात थी इन दोनों नए विज्ञानिकों के लिए जो बच्चे हैं कॉलेज के और इन्होंने ऐसी खोज कर डाली कि किस तरह से सेल काम करते हैं और ये जो इनका आर्टिकल है वो इसमें छप भी गया National Academy of Science के पत्र में Theory यानि सिधान्त सेल का मतलब होता है कोशी का Roommate यानि कमरे में उनका जो साथ ही था जो रह रहा था वो Explained का मतलब होता है व्याख्या करना और Article मतलब होता है पत्रिका में लेख तो बच्चों हमने देखा कि हमारे जो मेन इस कहानी को Richard H. Ibright के इर्दगिर्द ही आप गूमते हुए देखेंगे जो इसके मेन मुख्य पातर है Richard H. Ibright और उनका एक roommate है उन्होंने कैसी खोज करी जो उन्होंने खोज करी कि किस तरह से कोशिकाएं काम करती है और सिर्फ 22 साल के हैं ये बच्चे college के students हैं और उनका जो सिधान्त है उसको मौका मिला एक पत्रिका में छापा गया और उसका नाम था National Academy of Science इस पत्रिका में इनको छापा गया इनके उस लेख को जो कि पहली बार हुआ था कि किसी college student का लेख इतने बड़े पत्रिका में छापा हो आगे देखते हैं It was the first time this important scientific journal ये पहली बार ऐसा हुआ था कि इतना महत्रपुन वैज्यानिक जर्नल had ever published the work of college students कि किसी पत्रिकाने किसी भी student का लेख इसमें छापा हो ये पहली बार हुआ था published किया था प्रसारित किया था the work of college student क्योंकि ये बच्चे जो थे वो दोनों college में पढ़ने वाले थे और ऐसा पहली बार हुआ कि किसी college में पढ़ने वाले जो students हैं विद्यार थी हैं उनका कोई लेख इतने बड़े पत्रिका में छपा हो In sports that would be like making the big leagues at the age of 15 अब इसमें एक example दिया है कि ये उसी तरह से है जैसे कि अगर मान लो समझाने के लिए आपको कि जैसे कि आप लोग खेलते हो games खेलते हो in sports की खेलो में that would be like making the big league at the age of 15 कि अगर मान लो आप एक खेलते हो और सिर्फ 15 साल की उम्र में आप एक बहुत बड़ी पारी खेल जाओ तो यसे for example कि मान लेजिए आप पहली बार cricket खेल रहे हो और 6 बॉलों में आपने छियों चक्के लगा दिये तो उससे बड़िया और क्या हो सकता है उस तरह की उपलबधी है इन दोनों बच्चों के लिए इन college students के लिए कि इनका लेख इस पत्रिका में छपा है तो यह एक example है in sports that would be like making the big leagues at the age of 15 कि यह उसी तरह से है जिस तरह से खेलों में किसी बच्चे ने 15 साल की उमर में ही पूरी पारी को जीता हो and hitting a home run your first time at bat और आपने उसमें home run बना लिया है यह home run जो word है यह आप अगर baseball game के बारे में जानते हैं तो आप समझ पाएंगे कि baseball ball जो हो है वो एक ऐसा खेल होता है जिसमें चार अलग-अलग कोने होते हैं आप बैट से आप ball को hit करते हो और फिर भाग के आपको चारों तरफ रन लेना पड़ता है एक से दूसरे में दूसरे से तीसरे में तीसरे से चौथे डब्बे में आकर अगर आप एक ही बार में पूरा complete कर लेते हो और आपकी ball को यह दूसरा जो opponent team वाला है वो अगर अगर उठाया है और एक ओवर के अंदर छे गेंध होती है और छेओं में आपने छे चक्के लगा दिये तो उससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता यानि पिछ में उतरे और हीरो बन गए उसी तरह से इन बच्चों के लिए भी यह उपलबधी उसी के समान थी For Richard E. Ibright, it was the first in a long string of achievements in science and other fields और Richard Ibright के लिए यह जो achievement थिया यानि यह जो उपलबधी थी First in a long string of achievements यानि कि उनकी बहुत सारी उपलबधियों की पूरी एक string आप मान सकते हैं कि उनकी जो उपलबधिया हैं उनको अगर आप करम बद करेंगे तो बहुत सारी उपलबधिया हैं उस उपलबधियों की chain में सबसे पहली उपलबधी उनकी यही थी First in a long string of achievements यानि कि उपलबधिया इनको और भी बहुत सारी मिलेंगे आने वाले समय में लेकिन यहां से इनकी उपलबधियों की शुरुआत होती है In science, विज्ञान के अंदर and other fields और बाकी के शेत्र में भी And it all started with butterflies और यह सारी की सारी जो खोज है यह विज्ञानिक बनना और यह सब कहां से शुरूआ यह शुरू हुआ तितलियों से, butterflies का मतलब होता है तितलियों से, अब इसके difficult words देख लेते हैं Important का मतलब होता है, महत्वपूर, Scientific Journal यानि विज्ञान से संबंदित जो पत्री का होती है उसको हम Scientific Journal बोलते है Publish का मतलब होता है, प्रकाशित किया, String of Achievements यानि उपलबधियों का जो सिलसिला है वो और butterflies का मतलब होता है, तितलियां, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या होता है फिर An only child, Ibride, grew up north of Reading, यानि कि यह जो बच्चा है, यह अपने माबाप का इकलौता बच्चा था, यानि एक ही बच्चा था, अपने parents का only child, Ibride grew, और Ibride जो है वो बड़े होते हैं, अब Ibride जो हैं, वो अपने parents के इकलौते बेटे हैं, और इनकी जो पढ़ाई हैं, पढ़ाई करते-करते, यह पैंसलवेनिया में ही बड़े हुए हैं, there wasn't much I could do there, और अब यह कहते हैं, कि जब मैं पैंसलवेनिया में था, जहां पे मैं पढ़ रहा था, वहां पे मेरे पास ज़्यादा कुछ करने के लिए नहीं था, he said, वो कहते हैं, I certainly couldn't play football, क्योंकि मैं निश्चित रूप से football नहीं खेलता था, और baseball, और नहीं मैं baseball खेलता था, with a team of one, क्योंकि मैं अकेला था, अपने बाबाप की, यानि अकेला बच्चा था, तो मेरे पास ऐसे कोई सहपार्टी भी नहीं थे, कोई मितर भी नहीं थे, कि भई, मैं baseball खेल सकूँ, या football खेल सकूँ, क्योंकि उसमें क्या होता है, आपको एक से ज़्यादा बच्चों की जरुद परती है, खेलने के लिए, तो इनका कहने का मतलब है, क्योंकि मैं अकेला था, अपने घर पे, तो और मेरे कोई friends भी नहीं थे, आस-पास, जिनके साथ मैं खेलता, तो ना ही तो मैं मेरा interest, जो है वो, मैं ना ही तो football खेल सकता था, और ना ही मैं baseball खेल सकता था, क्योंकि ये आसान था, तो मैं क्या कर सकता था, collect things, चीजों को इकठा कर सकता था, so he did, और वैसा ही उन्होंने किया भी, and did he ever, और उसको वो आगे ही बढ़ाते चले गए, यानि जो चीजें इकठी करने का जो शौक उन्होंने पाला, ये उन्होंने शुरू किया और ये आगे बढ़ता ये जो hobby है, रूची है, इसको develop करना शुरू कर दिया था, और कैसे develop किया था, इसको हमने, कि मैंने बच्पन से ही चीजों को इकठा करना शुरू कर लिया था, उनका संगरहन करना शुरू कर दिया था, वो चीजें क्या थी, वो देखेंगे हम, a bright collected butterflies, और ये क्या इकठी कर ये butterflies को इकठा करते थे, यानि तितलियों को पकड़ के उनको इकठा करते थे, with the same, इससे पहले हम एक बर इसके difficult words कर लेते हैं, certainly मतलब होता है निश्चित रूप से, beginning का मतलब होता है, शुरू करते हुए, और collected का मतलब होता है, संगरहन करना, तो collected, a bright collected butterflies with the same determination, और उसी determination के साथ में, उन्होंने क्या किया, butterflies को इकठा करना शुरू कर दिया, determination का मतलब होता है, द्रड निश्चे कि उन्होंने ये द्रड निश्चे कर लिया था, कि अकेला हूँ, टीम गेम्स में नहीं खेल सकता, तो कोई बात नहीं, मैं ऐसा काम कर लेता हूँ, जो अकेला कोई व् निश्चे कर लिया, that has marked all his activities, और यही उनका द्रड निश्चे था, जिसकी वजह से वो अपनी सारी कि सारी activities को, यानि गतिविधियों को आगे बढ़ा पाए, he also collected rocks, और उन्होंने और भी बहुत सारी चीज़े इकठी करी, कि इस तरह है, पहले butterflies इकठी करी, फिर उनको लग कि मुझे अलग-अलग तरह है कि पत्थरों को इकठा करना चाहिए, तो उन्होंने अलग-अलग rocks को इकठा किया, fossils को इकठा किया, and coins को इकठा किया, तो जमीन में मिलने वाली चीजें, या ऐसी चीजें जो आस-पास उपलब्द थी, और डिफरेंट थी, उनका उन्होंने संगरन करना शुरू कर दिया, तो उन्होंने पत्थरों को इकठा किया, coins को इकठा किया, fossils को इकठा किया, इन सब चीजों को इन संगरन करना शुरू कर दिया, he became an eager astronomer, और eager का मतलब होता है उत्सुख, और जैसे-जैसे वो चीजें इकठी करने लगे, उनकी उत्सुकता ज वो एक उत्सुक खगोल विद्ग में परिवर्तित हो गए, बनने लगए, तू सम्टाइम स्टार, स्टार गेजिंग और नाइट, और कई बार वो क्या करते थे, क्योंकि वो खगोल विद्ग भी बन रहे थे, तो रात को बैटके वो तारों को भी देखा करते थे, बहुत सारे तारे है, अलग-अलग तरह के है, किस तरह की किस की चमक है, तो गेजिंग एट स्टार्स का मतलब होता है, रात को वो स्टार्स थे, रात को वो उन स्टार्स को भी बहुत ध्यान से देखा करते थे, जैसे कि ए खगोल विद्ग करता है. From the first he had a driving curiosity along with a bright mind सबसे पहले शुरू आज से ही यह जो बच्चा है यह बहुत ही ब्रिलियंट थे बच्पन से ही तो इन में कोई भी चीज को जानने की बहुत जग्यासा थी तिवर बुद्धी थे Driving Curiosity, Stargazing का मतलब होता है तारों को निहारना Driving Curiosity यानि बहुत जग्यादा सशक्त होना कोई काम के लिए एक दम ready रहना, alert रहना और determined रहना उसके लिए हम यूज करते है Driving Curiosity along with a bright mind, bright mind का मतलब होता है बहुत तेज दिमाख होना, तेज मस्तिश्क होना He also had a mother who encourages his interest, उनकी एक मा थी, मा भी थी, मा सभी की होती है, इनकी भी एक मा है जिन्होंने सबसे ज़्यादा इनके जो interest था, जैनि जिस चीज में रूची रखते थे, उसको उन्होंने बहुत ज़्यादा support किया तो इनकी mother का role इनकी life में बहुत important है, जब हम chapter पढ़ेंगे, तो हमें पता चलेगा कि कैसे कैसे उन्होंने उस बच्चे को मारदशन दिया और आगे से आगे जो इतने बड़े वो scientist बने, उसमें उनका कितना important role है तो he also had a mother who encouraged his interest, उनकी जो मा थी, उन्होंने प्रोच साहित किया उनकी रूचियों को कि उन्होंने देखा कि मेरे बेटे को कोई चीज में interest है, तो वो उसको motivate करती थी कि अच्छा है, जैसे तितलिया इंकठी करके लेके आता था तो वो उसे बात भी करती थी, अच्छा क्या है, कैसी है तो इस तरह से जो उसकी रूचिय थी उसमें वो भाग लेती थी और उसे motivate करती थी interest in learning, she took him on trips और फिर उसके बाद में जैसे जैसे वो उनकी रूचि थी सीखने में उसको वो आगे भी बढ़ाती थी और उसको अलग-अलग तरह की यात्राओं पर trips पर भी लेके जाती थी, जहां जाके वो अपने आपको और ज़्यादा explore कर सकें यानि अपने आपको और ज़्यादा उन चीजों को जान सकें, एक-एक चीज को अपनी आँखों से देखें और उसका अनुभव ले सकें Anchorage का मतलब होता है प्रोचसाहित करना और trips का मतलब होता है यत्रा और telescope का मतलब होता है दूरबीन और इन सब चीजों के लिए उन्होंने उसको financially भी बहुत support किया उन्हें वो सारी चीज़ें भी लाके दी जिनकी मदद से वो एकदम सुष्म तरीके से एकदम ध्यान से उन चीजों को निरक्षन कर सकते हैं, समझ सकते हैं she took him on trips, वो उनको trips पे ले जाया करती थी, bought him telescopes और उन्होंने दूरबीन भी लाके दी ता कि वो दूरबीन यानि दूर की चीजों को हम देखते हैं और वो हम एकदम पास दिखाई देती हैं और एकदम बारीकी से हम उनको देख सकते हैं वो होती है दूरबीन जिसको हम telescope बोल सुक्षम दर्शी होते हैं जो बिलकुल जैसे कोई भी एकदम छोटी सी मालेजी आपने एक चोटा सा प्याज का एक तुकडा लिया है और उसको आप माइक्रोस्कोप के अंदर रखके और उसमें एक लेंस लगा होता है उसके अंदर से देखते हो तो उस चोटे से टुकड सुक्षम दर्शी लाके ताकि वो फोटोज कीट सके उनकी स्टडी कर सके पहले और बाद में जो भी चीज़ें उसने देखी है Mounting materials Mounting material मतलब होता है और भी जो वस्तुवी होती है मढने वाली जिनकी जरुरत पड़ती है एक किसी भी ऐसे वेक्ति को जो study कर रहा हो किसी चीज के बारे में वो सब चीजे भी उन्होंने उसको लाके दी and other equipments and help him in many other ways equipments का मतलब होता है और भी उपेक्षित वस्तुवी जिसकी उनको जरुरती वो सब लाके दी ताकि वो जिस भी चीज के बारे में study कर रहा है ज्यान प्राप कर रहा है अध्यान कर रहा है उसमें किसी तरह की कमी ना आए और वो उसमें और ज्यादा deeply उसको study कर सके and help him in many other ways और और भी अलग अलग तरीकों से उन्होंने अपने बेटे की मदद करी ताकि वो अपनी study जो है जो भी वो पढ़ रहा है उसको वो और deeply कर सके I was his only companion until he started school अब ये उसकी मदर कहती है कि मैं ही उसकी एक साथी थी जब तक कि उसने वो school नहीं गया तब तक उसके साथ मैं ही रहती थी घर पे और मैं ही उसकी एक साथी थी जो उसके हर काम में उसकी मदद करती थी his mother said उसकी मा ने कहा only companion यानि एक खाली मैं ही उसकी साथी थी until जब तक कि उसने school जाना शुरू नहीं किया तब तक after that उसके बाद में I would bring home friends for him मैं उसके बाद में उसके जो दोस्त हैं उनको भी घर पे ले आया करती थी ताकि उसको दोस्तों से भी थोड़ी जान पहचान रहे but at night we just did things together लेकिन रात के समय जब हम दोनों मा बेटे अकेले हुआ करते थे तो हम लोग बातचीत करते थे उन सब चीजों के बारे में जो भी उसने study करी है but at night we just did things together सब चीजें हम साथ में किया करते थे मा और बेटा दोनो Richie was my whole life after his father Richie वो अपने बेटे को शौर्ट में Richie बोलती है और वो कहते हैं कि Richie ही मेरा पूरा जीवन था जब उसके पिता जी के डेथ होने के बाद में तो इसी लिए कहा है कि यह दोनो मा बेटे जो है वो साथ में टाइम स्पेंड करते थे क्योंकि उसका फादर जब एकस्पायल हो गया उसके बाद में Richie was my whole life यानि बेरा बेटा Richie ही मेरी पूरा संसार था पूरा जीवन था यह उनकी मदर कहती है after his father died जब उनकी फादर की डेथ हो गई उसके बाद में when Richie was in third grade और उनके फादर की डेथ कब हुई जब रिची तीसरी कक्षा में था तब उनके फादर की डेथ हुई थी यह आप note कर लीजिए कि रिची की फादर कब expire हुए थे कि जब वो तीसरी क्लास में था तब ही उसके फादर की डेथ हो गई और उसके बाद में उसकी मा जो है और भी ज़्यादा उसके साथ time spend करने लग गई और वो कहती है वो ही मेरी दुनिया था और मैं उसको हर चीज से support करने की कोशिश करती थी जो भी वो काम करता था जो भी वो सीखना चाता था मैं हमेशा उसके लिए आगे से हर चीज की विवस्था करके रखती थी ताकि वो और अच्छा अपने आपको explore कर सके क्योंकि बहुत इंटेलिजेंट और बहुत ही दिरड़ निश्चाई बच्चा था दिमाग भी उसका बहुत तेज था अउनली कमपैनियन यानी एक मातर साथी अंटिल यानी निर्दिष्ट समय तक यानी उस समय तक जब तक हम कह सकते हैं होल लाइफ यानी पूरा जीवन आगे देखते हैं जो समय है वो खाना खाते टाइम डाइनिंग टेबल पर डाइनिंग रूब में हम एक साथ अपना समय स्पेंट करते थे यानी व्यतीत करते थे इफ ही डिड़न्ट हैव थेंग्स तो डू आई फाउंड वर्क फॉर हिम और मैं इस चीज का भी ध्यान रखती थी कि अगर उसके पास कोई काम नहीं है करने के लिए तो मैं कुछ चीजें उसके लिए ढून के रखती थी ताकि वो उसमें अपना दिमाग लगा सके उनको कर सके अगर उसके पास कुछ भी नहीं होता था करने के लिए I found work for him, मैं उसके लिए काम ढूलती थी, not physical, ऐसा कोई काम नहीं कि भी, physical work करना हो, क्यों चीज उठा के लिए जानी हो, ऐसा कुछ नहीं, कोई काम ऐसा जिसमें उसका interest था, work but learning things, यानि कोई physical काम नहीं, यानि कोई शारिरिक काम नहीं ढूलती थी, बलकि कोई ऐसा काम बताती थी उसको जिससे कि वो कुछ सीखे, but learning things, जिससे कि वो कुछ नहीं चीजों के बारे में जानकारी प्राप्त करे, his mother said, उनकी मा कहती है, he liked it, और उसको वो बहुत अच्छा लगता था, जो भी मैं उसको काम बता देती थी, कि बेटा तुम ये कर लो, इस चीज से, वो नहीं संकल्प था, तो कुछ भी उसको बताते थे, जिसमें उसको कुछ सीखने को मिलता था, तो वो उसको जरूर करता था, और he wanted to learn, और वो और भी ज्यादा सीखना चाहता था, and learn he did, और वो इसी तरह से आगे से आगे वो सीखता जा रहा था, he earned top grades in school, और उसको विद्याले में हमेशा अच्छे अंक प्राप्त होते थे, top grades यानि बहुत अच्छे अंक ऊपर जो बच्चे रहते हैं पढ़ाई में उस तरह है कि उसको अंक प्राप्त होते थे, spent का मतलब होता है समय बिताना, physical work का मतलब होता है शारीरिक काम, और earned top grades यानि शिशस्त श्रेनी प्राप्त क जैसे class में first, second, third, top grades होते हैं वो ही उसको मिलते थे, kid का मतलब होता है बच्चा, on everyday things he was just like every other kid his mother said, और on everyday things, रोज मर्रा के जो काम होते थे, वो वैसे ही करता था, जैसे he was just like everyone, every other kid his mother said, और रोज मर्रा के जो काम है, जैसे हर आम बच्चा करता है, वैसे ही वो कहती हैं कि मेरा बेटा भी करता था, by the time he was in the school grade, a bright had collected all 25 species of butterflies found around his hometown, see the following box, by the time he was in second grade, अब हमने देखा कि जब वो third class में था, तीसरी class में था, तब उसके father expired हुए थे, ये उससे पहले की बात है, जब वो second class में था, तब उसने कितनी बड़ी उपलबधी प्राप्त कर ली थी, वो देखिये आ by the time he was in the second grade, यानि कि जब वो second class में था, a bright had collected all 25 species of butterflies, उसने तितलियों की 25 प्रजातियों को इकठा कर लिया था, यानि 25 प्रजातियां थी जिनके बारे में वो जानता था, किसकी तितलियों की, और अगर एक second class के बच्चे को देखा जाये तो उससे तितली के अलावा, नाम क के लावा और कुछ पता ही नहीं होता, लेकिन ये बच्चा देखिए, कितना लर्नेट था, कितना जादा जिग्यासु था, और इसने सिर्फ second class में 25 प्रजातियां जो हैं, उनकी खोज ही कर डाली थी, कि तितलियों की 25 प्रजातियां हैं, हर एक के बारे में वो जानता था, second class में ही, found around his hometown, जो भी उसको उसके कसबे के आसपास मिली, उन में से 25 प्रजातियां, तो वो धूंड ही चुका था, see the following box, आपको एक box दिखाया हूंगी मैं, जिसके अंदर पूरी उन butterflies के बारे में, तितलियों के बारे में बताया है, जो उसने खोजी, species of butterflies, तितलियों की प्रजातियां, तो देख लेते हैं, वो टेबल भी एक बार, ये देखिए, species and sub species of butterflies collected in six weeks in reading Pennsylvania, जब वो पैंसिलवेनिया में पढ़ाई कर रहे थे, second class में थे, तो छे हफतों में ही, उन्होंने इतनी सारी 25 प्रजातियां तितलियों की, जो हैं, उनके बारे में पता लगा लि होगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा, उन्निस, बीस, एकिस, बाईस, तेईस, चौबिस और पच्चिस, टोटल देखिए, 25 प्रजातियां वो ढून चुका था, इनको आप study कर सकते हैं, हम चलते हैं, आगे, that probably would have been the end of my butterfly collecting, अब वो कहते हैं, कि शायद ये जो probably का मतलब है, लगभग निश्चित रूप से, अब ये मेरा जो butterfly इसको इकठा करने का जो काम था, यानि तितलियों को इकठा करने का काम था, वो पूरा हो चुका था, he said, उसने कहा, but then, अब वो क कहते हैं, कि अब तो मेरे पास और कोई butterflies collection कोई काम ही नहीं बचा, he said, वो कहते हैं, but then my mother got me a children's book, फिर उनकी माँ उनके लिए एक किताब लेकाई, बच्चों की किताब, जिसका नाम था, called, यानि इसको कहा जाता था, The Travels of Monarch X, यानि Monarch भी एक तरहे की तितली है, उसकी यात जीवन चक्र कैसे चलता है, जैसे कब अंडा होता है, फिर उसमें से किस तरह से catapiner निकलता है, प्यूपा होता है, पूरा का पूरा और फिर वापिस वापिस Monarch तितली बन जाती है, इसके उपर उसमें पूरा उसका जीवन चक्र था, तितली का, एक का जिसका नाम था Monarch, तो उनकी मदर ने, क्योंकि उनको तितलियों में इंट्रेस्ट था, तितलियों की उन्होंने प्रजातियां ढूंड ली, तो मदर ने उनको एक किताब लाके दे दी, जिसमें एक पर्टिकुलर मोनार्क नाम की जो तितली है, उसके बारे में उसका पूरा जीवन चक्र कैसी होती है, क्या खाती है, कौन से जानवर होते हैं, जो इनका शिकार करते हैं, सबकुछ उस बुक में था, और किस तरह से पूरा जीवन चक्र चलता है, अन्डे से किस तरह से वो मुनार्क टितली पूरी तितली में परिवर्तित होती है इन चीजों की स्टडी के लिए उन्होंने उसको वो किताब लाके दे दी The Travels of Monarch X जिसका नाम था That book which told how monarch butterflies migrate to Central America और उसी किताब ने उनको ये भी बताया कि Monarch नाम की जो ये तितलीया होती है वो किस तरह से That book वो किताब which told how monarch butterflies migrate उसी किताब ने उनको इस चीज की शिक्षा भी दी किस तरह से ये जो तितलीया है वो migrate करती है यानि दूसरी जगह चले जाती है अपनी जगह को छोड़के To Central America Central America में किस समय पे चाती है यहां से Open the world of science to the eager young collector और इस चीज ने opened यानि खोल दिया एक नया संसाज उस चोटे से विज्ञानिक बच्ची के लिए उसकी जिग्यासा को आगे बढ़ाने के लिए A young collector चोटा सा बच्चा जो तितलियां इकठी करता था उसने दो साल की उमर में ही 25 प्रजातियां तितलियों के ढूंड ली उसके बाद में तीन साल के बने उसके फादर भी expired हो गए अब जब तितलियों का collection खतम हो गया तो उसकी मा ने उसको एक किताब लाके दी मुनार्ख तितलि के बारे में कि किस तरह से पूरा जीवन चक्र था उस मुनार्ख तितलि का उसमें और ये भी बताया था कि ये जो मुनार्ख तितलियां है ये अपनी जगह से छोड़ के आगे किस तरह से दूसरी जगह चले जाती है यानि कि Central America में वो कभ माइग्रेट कर करती है यानि प्रवासन करती है पक्षियों में ऐसी एक हैबिट होती है कि कुछ समय वो एक जगह रहते हैं और फिर जब वहां का जो क्लाइमेट होता है वो थोड़ा विपरीत होने लगता है उनके एकॉर्डिंग नहीं रहता तो वो माइग्रेट कर जाती है यानि प्रव जगह से वापिस वो आ भी जाती है और कई बार वहीं रह भी जाती है तो इसको बोलते हैं माइग्रेशन यानि एक जगह छोड़के दूसरी जगह जाना तो यह जो मुनार्क जो तितनिया थी यह किस तरह से सेंट्रल अमेरिका की तरफ प्रस्थान करती थी उसके बारे में जिन बच्चों ने भी यह पढ़ी हो उनके लिए एक नोट भी लिखा हुआ था at the end of the book यानि किताब के आखिर में readers were invited कि जिन लोगों ने भी यह किताब पढ़ी है उनको आमंतरित किया गया था to help study butterfly migration ताकि वो लोग भी यह जो butterflies हैं यह किस तरह से migrate करती है एक जगह से Central America की तरफ migrate करती है तो अगर आप इस study में भाग लेना चाहते हो क्योंकि young scientist होंगे जो बच्चे इसको पढ़ेंगे और अगर वो curious हुए और इसमें अपनी और अपना दिमाग लगाना चाहते हैं अपनी help करना चाहते हैं इस study को आगे बढ़ाने में butterfly migrations की जो study हो रही है कि क्यों migrate करती है यह तितलिया एक जगह से दूसरी जगह है they were asked to tag butterflies for research उनको यह कहा गया था कि आपके यहां पे जो भी monarch जो तितलिया है उनको आप टैग करोगे या उन पे एक चिपपी चिपका होगे अपने नाम की और फिर देखोगे कि वो उस पे लिखोगे कि जिसको भी तितली कहां पहुचती है अगर कोई इसको देखता है तो वो उस पे नाम देखके आपको बताएगा कि अव यह जो तितली है वो migrate होके इस जगह पे आ गई है उस पे एक चोटा सा नोट लिखा हुआ गा चिप पे तो देवर आस्ट टू टैग बटरफ्लाइज फोर रिसर्च बाइ डॉक्टर फ्रेडरिक ए उगट यह आपको नाम याद रखना है क्योंकि इन्हों ने इस बच्चे को बहुत हेल्प करी है आगे अपने एक विग्यानिक बनने में तो इन्हों नी वो जो किताब थी उसमे नोट छोड़ा हुआ था कि अगर कोई इस रिसर्च में भाग लेना चाहता है बच्चा बटरफ्लाइज की रिसर्च में तो उसके एरिया में जो भी मोनार्क नाम की जो बटरफ्लाइज हैं तितलियां हैं उन पे वो अपने नाम की चिप छोड़ सकता है और हम देखेंगे कि कहां से आई और कहां पहुंची तो यह जो डॉक्टर है डॉक्टर फ्रेडरिक ए उर्गर्ट और यह कहां के विज्ञानिक हैं यह एक प्रोफेसर हैं डॉक्टर है यह यह युनिवर्सिटी ओफ टॉरंटो के और यह कहां पर है युनिवर्सिटी ओफ टॉरंट यह बारे में उन्होंने अपनी मदर को बताया होगा क्योंकि वो अपनी मदर से हर चीज डिसकस करते थे तो उनकी मदर ने फिर डॉक्टर उर्गर्ट को उन्होंने पत्र लिखा और इसके बाद में हम देखते हैं कि किस तरह से जो एबरेट है उन्होंने इसमें भाग लिया और टैग लगाने शुरू कर दिये वहां जो तितलिया थी मोनार्क उन पे उससे पहले देख लेते हैं difficult words, reader का मतलब होता है पाठक, invited का मतलब होता है निमंतरित करना, migration का मतलब हो लगाना कोई भी चीज, adhesive यानि चिपकाने वाली कोई भी बस्तू और टैग्स यानि चिप्पी लगाना तो इन तितलियों पे चिप्पी लगानी उसने शुरू कर दी थी, wings of monars, और कहां लगाता है थे वो उन चिप्पियों को जो पंक होते थे उन तितलियों के उस पे वो The woman who found a tagged butterfly was asked to send the tag to Dr. Urgat, और किसी को भी वो butterfly जब मिलेगी आगे और कोई उसको पकड़ेगा, इन ही की तरह कोई जिग्यासू बच्चा होगा, scientist होगा और वो चिप्पी देखेगा, तो इसको यह कहा गया था कि आप इसको Mr. Urgat, जो doctor है, उनको भेज दें, उनको बता दें क यह जो butterfly है, अब यह यहाँ पर पहुँच चुकी है, तो इस study में यह बच्चे help कर पाएंगे, तो bright ने भी करना शुरू कर दिया, the butterfly collecting season around reading last 6 week in late summer, और यह जो तितलियों को जो इकठा करने का जो काम था, butterfly collecting season, कि इसका जो एक season था, जो एक रितू थी, around reading last 6 week, यह लगभग 6 हफतों की ही होती थी, in last summer, और कभ यह दिखाई देती थी, जब summer का जो आखरी time होता था, यानि गर्मियों का जो आखरी समय होता था, उसके जो 6 week होते थे, उसमें ही ज्यादा यह मुनार्क जुतितलियां है, यह दिखाई देती थी, तो वो study उसी time की जा सकती थी, वो लगाने के लिए तो आप ज्यादा नहीं पकड़ पाओगे क्योंकि तितलियां है, so the next step for a bride was to raise a flock of butterflies, तो उन्होंने सोचा कि अब मैं एक एक तितली को तो पकड़ के यह काम नहीं कर पाऊंगा, तो इससे अच्छा तो यह है कि मैं पूरा का पूरा एक जुंड जो है इन त जंख्या में होंगी, तो कुछ ना कुछ तो आगे पहुंचेंगी और study में help हो पाएगी, wings का मतलब होता है, punk, tagged butterfly यानि चिप्पी लगाना तितली के उपर, butterfly collecting season, यानि तितलियों को संखरन करने का, जो season है, वो मौसम है, last six weeks, यानि 6 हफतों तक जारी रहती है यह चीज, late summer यानि ग्रिश्मरितु के अंत के निकट के समय, और raise a flock of butterflies, यानि तितलियों के जुन्ड का pollen potion करना, तो उन्होंने सोचा कि ऐसे तो possible नहीं हो पाएगी यह study, कि मैं एक एक तितली को पकड़ू और उस पर tag लगाँ, तो मैं ऐसा करता हूँ, कि यह जो season है, जिस season में, यह जो female monarch, take her eggs and raise them in his basement, through their life cycle, अब वो कहता है, सोचता है, कि अब मैं ऐसा करता हूँ, कि जो मादा monarch है, उसको पकड़ लेता हूँ, take her eggs, और उसके वो जो अंडे देती है, उन अंडों को लेता हूँ, and raise them in his basement, और मेरा basement जो है, घर के अंदर जो नीचे जो तलगर होता है, उसको basement कह है, वो कहता है, और उसमें मैं इन अंडों को डेवलप करना शुरू कर देता हूँ, through their life cycle, और मैं देखता हूँ कि किस तरह का जीवन चक्र इन अंडों से शुरू होता है, कैसे इतली बनती है, from egg to caterpillar, अब देखे, इसको आप याद रखिएगा, सबसे पहले अंडे होते है अंडों से इली निकलती है, वो caterpillar निकलता है, उससे फिर pupa बनता है, और pupa के बाद में वो adult butterfly, यानि पूरी butterfly बन जाती है, तो 1, 2, 3, 4 stages होती है, एग होता है, उसके बाद caterpillar बनती है, फिर वो caterpillar से बड़ा होके पुपा का रूप लेता है, और pupa से वो आपिस तितली बन जाता है, तो इस तरह से उन्होंने सोचा कि मैं इसकी study करूँगा, then he would tag the butterfly's wings and let them go, फिर उसके पास बहुत सारी monarch butterflies उसके basement में होंगी, तो उनके उपर वो टैग लगा के उनको उड़ा देगा, छोड़ देगा, for several years his basement was home to thousands of monarchs, और काफी सालों तक वो इन तितलियों के उपर research करते रहे और उनका जो तलगर था वो in butterflies से भर चुका था, for several years, काफी सालों तक his basement, उनका जो तलगर था, was home to the thousands of monarchs, ये बहुत हजारों की संख्या में monarch तितलियों थी, उनका घर बन चुका था, in different stages of development, जो की अलग-अलग stages में जो उनका विकास हो रहा था, वो देखा जा भी थी, तो basement मतलब होता है भूमिगत मन्जिल, life cycle यानि जीवन चक्र और adult का मतलब होता है वियसक, तो number and kind of butterflies collected in six weeks, छे हफ्तों में उन्होंने कौन-कौन-सी butterflies को इकठा किया, कौन-कौन-सी तितलियों को इकठा किया, gossamer, winged, wood nymphs and styros, brush-footed, whites and sulfurous, monarch और snout, ये अलग- भी करी और उनके अंडे भी लिये और उनकी life cycle को study भी किया, और ये उन्होंने छे हफ्तों तक किया, तो देखिए इस तरह से उन्होंने, क्योंकि जब तितली पकड़ी तो वो एक ही तितली तो पकड़ी नहीं गई, बहुत सारी अलग-अलग तरह है कि तितलीया पकड़ी किया, eventually I begin to lose interest in tagging butterflies, और eventually का मतलब होता है, धीरे धीरे अंत में, और गो कहते है, I begin to lose interest, मेरा जो रूची है वो में खतम करने लग गया, किसमें in tagging butterflies, in butterflies को tag करने मेरी रूची जो है वो खतम होने लग गई, it's tedious and there's not much feedback, tedious का मतलब होता है, बहुत ज़्यादा उबाओ, वो कहत बहुत थका देने वाला सा काम था, काफी सालों से में कर रहा था, और कोई result नहीं आ रहा था, feedback में नहीं प्राप्त कर पा रहा था, begin to lose interest का मतलब होता है, दिल्चस्पीक होना शुरू कर देना, and there's not much feedback, और उसका कोई खास result भी नहीं आ रहा था, a bright set, a bright कहते है, in all the time I did it, he laughed only two butterflies I had tagged were recaptured, अब वो कहते हैं, in all the time I did it, कि पूरे समय जितने समय तक मैंने पूरा काम किया, उन तितलियों को पकड़ा भी, और उनको अपने वेस्मेंट में, उन अंडों से उन तितलियों को develop भी किया, उन अलग-अलग तरहे की तितलियों की life cycle को भी study किया, और फिर ज recapture, जितनी butterflies उनोंने छोड़ी थी, उन में से सिर्फ दो ही butterfly जो हैं, वो किसी को मिली और उनका पता चला, वो recapture की गई, यानि पूने हैं, उनको पकड़ा गया, किसी ने उनको पकड़ा और वो पहुची, and they were not more than 75 miles from where I lived, और वो कहते हैं, कि जहां में रहता था, वहां से ज के बारे में कोई सूचना भी नहीं मिली, तो इतनी महनत करी और result जो था, वो कुछ भी नहीं था, तो उनको कहना है कि अब मैं इस काम को पसंद नहीं करा था, मैं इस से बोर हो गया था, मैं इसमें interest खोने लग गया था, क्योंकि इसका कोई result नहीं था, और बहुत थकाना है कि मैं इस काम से बोर हो गया, तो बचों हम इस chapter को continue करेंगे next part में और देखेंगे कि इसके बाद फिर होने क्या नया रोमांचक काम किया, क्या नई खोज करी, बहुत ही बढ़िया होने वाला है ये chapter, हम मिलेंगे next class में तब तक आप लोग इसको पढ़ते रहें, thank you